हेलो दुस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और अगर आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके वेल नोटिफिकेशन अल पर कर दीजेगा ताकि मेरी जो भी वीडियो आए इंपोर्टेंट टॉपिक प दोस्तों उन दोनों का सॉलूशन आपको मेरे ही यूटूब चैनल पर मिल जाएगा आप मेरे यूटूब चैनल को खोल कर आप देख सकते हैं दोस्तों हम लोगा अंसाल पेपर सॉलूशन कर रहे हैं केवाल 2021 के लिए ठीक है इसमें दोस्तों आपको 30% करके सवाल जोगी कोवेड-90 की वज़य से तो इसको यहाँ पे नहीं लिखा गया है पहले ही आपको मेने बता दिया कि 30% करके इस वीडियो बताऊंगा जो आपको इस साल नहीं पढ़ना है इस वीडियो बस वही बतांगा जो आपको इस साल पड़के पेपर देना है जो शत्रों आना की एक कुंडली 50 बोल्ट की एक बैटरी से जुड़ी है कुंडली में संचीत उर्जा है आपको संचीत उर्जा बताना है प्रतिरोध दिया है 10 हेनरी 100 पे रखत्व दिया है और 50 बोल्ट दिया है प्रतिरोध को 68 करते हैं हेनरी को 100 पे रखत्व के यल से और बोल्ट को भी से क अब तो इसमें कुंडली में संचीत उर्जा पूछा है तो इसके लिए हमने पहले आई लिका नला पढ़ेगा तो आई बराबर क्या होता है भी बटा आर तो हमने आपसे पांच एंपीयर लिका लिए इसका एंसवर यानि पचास बटा दस करेंगे तो पांच एंसवर आ संचीत तूर्जा कितना गया एक सो पचीज तूर्जा उसमें क्या है सही है संचीज तूर्जा यी बराबर एक सो पचीज जूल दोस्तों हम लोग घह कहता है कागच की सीट पर एक सियाही का धबा है धब्बे के उपर 6.0 cm मोटा 1.5 अपरतनांग का काच का गुटका रख दिया गया है धब्बे के प्रतिविम्ब का विस्थापन होगा कागच के सीट पर एक सियाही का धब्बा धब्बे के उपर 5 cm मोटा अपरतनांग का एक काच रख दिया गया है जैसा कि आपको पता है कि अगर कोई यहां पर माल लीजे हमने धब्बा लिया है यहां पर गोल साय से कर दिया अब आप इस पर थोड़ा सा मोटा मोटा अगर इस पर सीशा रख रहे हैं तो इसमें क्या होगा धब्बा लगे गाना कि कुछ उपर उठा हुआ दिखाई दे रहा है ठीक है तो वही चीज़ यहां पर दिखाए गया है कि धब्बा तो नीचे है लेकिन जब कोई सीशा हम लोग लगा रहे है तो यह क्या हो रहा है कुछ इसको नीचे है जिसका शुख रहनीगा हम लोग इसको ग्याद करने है ठीक है जैसे कि माली जेए कि इधर आपको समझा दे रहे हैं, जैसे हम लोगा माली जेए बिंदू हो गया धबा, इसके ऊपर हमने सीचा लगा दिए, तो सीचा जब हम लोग लगा रहे ते हो कुछ उठा हुआ दिकाई दे रहा है, तो बस इस सीचे कि लंबाई क्या हम लोगा है, य ये हम लोग का क्या है D है, ठीक D, यहा से यहा तक क्या हम लोग का D है तो जब हमें ये ग्याद करना है तो माल दilation इसकी जो दोरी है ये ये ह्ड़ है, तो हम लोग ह्ड़ में से ह्ड़ घटा देंگे तो वही virus do Berber लोगा यख गहटाएंगे तो वहीं लिखा गया d बरबर यहां लोगभे हेस्ट का मान यहांव मोभ रख लेंगे और यहांपर से धाय से multiph नीट्वठीक का होगी हाइट देदी हाइट शिंचेल आव अब इस्में उपनीच दशत Regardless कर देंगे तो यह क्या हाँगा पंदर चोको साथ चार बार में कड़ गए यानि 6-4 यानि कर था 2 सेंटी मीटर यह हम लोग का एंसवर हो जागा जिसमें B यानि धब्बे में प्रतिवीम का विश्थापन होगा 2 सेंटी मीटर आकला सवाल देख लेते हैं दो सुरूत काला संबंध होते हैं यदि वे तरंग उत्पन करते हैं नियत का लांतर की ठीक है जो हम लोग आता है एक अर्द चालक डिवाइस एक बैटरी तथा प्रतिरूध के साथ स्वेडी करम में सन्योजित है परिपत में धारा राप्त होती है यदि बैटरी की ध्रुवता उलत दी जाए उलत दी जाए ठीक है तो प्रत विकल्पी है जो हमने समझ लिया जो हंल करने वहले हैं इसको जवाब देकर हम लोग बताना था और जवाब भी दे लिया ठीक है अब इसके आगे आते हैं तो यह थीए ठामे गूटी में यह मतलब फूर का सूतर लिखेना कि यह लिखहें रभिया मतलब उत्व BRE Configal है यहां पर तो बस या तो यह लिखे या तो यह लिखे ठीक है तो अब ने दोनों लिखे दिखा दिया है तक कि कोई confusion नहीं है सरको भी वह भी आसानी से चेक करके हमें नमबर प्राप्त कर दें खाता है आव इसो के मद लगने वाले विद्धूत से विद्धूत सिल्ता अव. विद्धूत सिल्ता आप शाविमी यह समीं को निकाली निकाली है आवएस्ए के मथ्थभी विद्धूत बहल हों थी वबराबर क्या हो क्या है एक क्याkusुट अन्य 302 ठीक है बटा यम यल T-2 into L square यान यह लंबाई हो गया ठीक है अब यहाँ पर क्या करेंगे सब उपर भेदेंगे ठीक है जो कटने लाइख होगा कट जाएगा जो घड़ने लाइख होगा घड़ जागा ने तो एक ही में जूड़ जाएगा ठीक है तो विद्दु सिल्टा का म एवां चुम्बकिय छेतर B में एक इलेक्टरान बीना विच्छेवपित हुए सीधी गति करता है इलेक्टरान के विच्छेवपित रहने के लिए चुम्बकिय बाल इसकोल टू वैद्दुत बाल यानि कि B E B is equal to E small e तह B बराबर E बाटा B तो यह E B और यह E तो E से E केंस सील हो जाएगा तो B बराबर किया हो जाएगा E बाटा B हो जाएगा ठीक है आगे देख लेते हैं अब जोस्तों आगे हम लोग कहा जाता है डव हाइड्रोजन परमाडू की प्रत्थम कच्छा में इलेक्टरान की उर्जा माइनस 13.6 इलेक्टरान बोल्ट है इसकी तीसरी क एलेक्टरान की उर्जा क्या होती एगी अनुकुर्मान परती एक गटानिस इसक्वाइर एं बराबर क्या होता है माइनस 13.6 इलेक्टरान रिज तो एक तो E3 बराबर क्या हो जाएगा E1 बटा 9 E1 का मान रख लेंगे बटा 9 यह 9 से भाग देंगे तो E3 का मान ग्यात हो जाएगा तो दोस्तो अब अगला सवाल आता है निकलके हम लोग अच्या परकास के वीवर्तन से क्या तत्पर है यह हमने पहले भी बता रखा था एक बार और भी देख लेते हैं वे जीरी अथवा अवरोध के किनारों की और आंसी कुरूप से मुड़ जाती है परकास की रणों के इस परकास मुड़ने की प्रक्रिया को परकास का वीवर्तन कहते हैं बस आपको इतना ही लिखना है आपका पूरा नम्मर मिल जाएगा अब आता है खंडस यह दोस्तों आता है तीसरा हम लोका तीसरा को यह आता है दो नम्मर में वैदुद वीधु पी वैदुद वीधु आगोण पी के वीधु की अक्षिक में केंदर से आर दूरी पर वैदुद वीवा का वैंजक लिखी है वैंजक लिखी यह ने लिखा कि वेंजक को प्राप्त कीजिए तो यहां पर वेंजक हमें लिख देना है कि वर इस वैदुद विध्रू को 90 डिग्री घुमा देने पर उसी बिंद पर वैदुद विवो क्या होगा यानिक दो चीज हमें बताना है तो वैदुद विवो के अक्षपर केंदर से आरदूरी पर वैदुद विवो भी बराबर क्या होता है वैदुद विध्रू की निरच पर होगा और तो निरच पर विवो क्या होगा जीरू होगा तो बस हम लोगो यही दिग्री देना है अब आता है ख़व क्या कहा रहा है एक सवाई तल में रखी 0.2 मीटर स्क्वार प्रिष्ट छे ट्रफल की कुंडली से बी बराबर 3i cap प्लस 4k cap टेसला का बद्ध फ्लक्स घ्याद कीजिए दिया है एक वेक्टर इस इक्वाल टू 0.2 k cap मीटर स्क्वार अब यहां पर देदी है बी इस इक्वाल टू 3i cap प्लस 4k cap टेसला प्रिष्ट से बद्ध फ्लक्स यानि 5ba अब इ स्क्वाल के से के देखेंगे तो 428 यानि 0.8 टेसला मीटर स्क्वार इन सवर खंडदा कहता है इसमें बस दोस्तों दोई सवाल था जो की साल पूछेगा बाग किसमें का सवाल नहीं पूछेगा तीसले नहीं लिखा गया है अब आते हैं खंडदा पेप चोथा का कव विद ले जाकर देख लीजिए सेट टू सेट ववन दोनों जाकर देखिए अगर आपको पीडियाप चाहिए तो नीचे लिंक है लिंक पर क्लिक किजिए असानी सामारे वेबसाइट बेजाइए वहां से पढ़िए कि आपको पीडियाप कैसे प्राप्त होगा उसके बाद आप आ लोग उन पर चीज अब यहां पर इन लिख लिख लिए एगे इंवार चाहाँ पर लिख हुआ है यहां पर र सर्ति हर यहां अब देखें 5-4-9 और यहां पर 4-3-2-5-5-4-9 तो यहां पर 9-9 क्या हुआ बराबर हो गया तो यहां लोग का क्या हुआ सीध हो गया ठीक है दूसरे नियम क्या उनुसा हम लोग देख लेते हैं आपको एक ऐसे बना देना है तो यहां पर 10 वोल्ट यहां पर 5 वोल्ट हमने इस बेसे पर उधारन लिख सकते हैं ताकि आपको एंसर लाके प्रूप कर देना है कि मतलब इतना बराबर आ रहा है ठीक है अब हम लोग का खह कहता है ताम्बे में मुक्त इलेक्ट्रानों का घनतो आठ दसमलों पांच गुड़े दस के घात 28 मीटर माइनस क्यू यानि माइनस क्यू है 20 सेंटीमीटर लंबाई तथा 1 सेंटीमीटर माइनस क्यू अनुपरस्त प्रती 6 के ताम्बे के तार से होकर प्रवाइत धारा का मान ज्याद कीजिए तार से चार बोल्ट की बैटरी जूड़ी है तथा तार में एलेक्टानों की गति सिल्ता 4.5 गुड़े दस के घात 28 मीटर माइनस क्यू और यल बराबर दिया था 0.2 मीटर ये बराबर दिया था एक सेंटीमीटर स्क्वार जिसको हमने मीटर में बरला है ता दस के घात चार मीटर स्क्वार वोल्ट देदी था चार बोल्ट मीवाराबर चार दौश्मलब 5 गुड़े दस के घात्र चे अब निए और यहां पर वही तीनों सूत्र का परियोग किया गया ठीक है तिहां पर रिके वीडिक और चेंज करके क्या लिखा है नूइए और इसमें तो यहां प्रूटती चिजा है कि आपको सारे चीजों का मान मलून है इंगल का मान मान में अब डोटे गए 122 मुं चार्ट चुकी हमलुक आपको आता है चुम्बकिय प्रविर्ति तथा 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 आत्रक बेबर प्रति एंपीर मीटर तथा न्यूटन प्रति एंपीर स्क्वाइर है नर्मल है कि चुंबक सिल्ता इस टील की अपएच्छा अधिक होती है वस इतना ही लिखना है चुमबक चलता है के बारे में अब यहां पर सुगरहिता या फिर चुंबक की प्रिवर्थी ल चुम्बकीय प्रवर्ति कहते हैं इसे X यहनी काई M से प्रदर्शित करते हैं तो काई M & I बटा यज इसका कोई मात्रक नहीं होता है गर्म छोहे की चुम्बकीय प्रवर्ति यानी काईयम इस्टील की अपक्षा दिखोती है अब देखें दोस्ति यहां पर क्या लिखा है साप एक्ष चुम्बक सिल्टन्यू आर्त था चुम्बक की प्रिवर्थी X काई अम में संबंध बता ना है ठीक है तो यहां पर लिखें किसी धारावाही परिनालिका के भीतर नर्मलोहे की क्रोड रखने पर क्रोड के भीतर प्रिडामी चुम्बक की प्रेणर बी इजक्वाल टू म्यू जीरो ब्रेकेट में यच प्लस आई ठीक है जो कि वेक्टर के रूप में है चुम्बक की अप्रिवर्थी काई अम बराबर आई बटा एच होता है जो कि आई वेक्टर इसक्वाल टू काई एम एच तो क्या करेंगे उसमें पुट कर देंगे तो क्या होगा असा ख्यात्मक रूप में बी बराबर म्यू जीरो एच प्लस एक्स काई एम एच हो जाएगा तो हम लोग कादिश में आप कामन दिख रहा है तो बिबराबर क्या होगा झैंट उसको खली नीव बोलेंगे तो हम लोग को न्यू क्या करना है एदर यहां पर देखें इसको ख़ली बोलेंगे तो निव जीडो निवोगर यहां पर देखें पहले तो यहां पर निव है एक हम लोग का new 0 करेंगे तो यह हम लोग का क्या हो जाएगा new r हो जाएगा ठीक है तो वही चीज लिखा गया ठीक है तो यहाँ पर देखी यह चैसे तो यह cancel हो जागा बचेगा new button new 0 इधर इसको इधर बेज़ेंगा कल के वीडियो में हम इसके आगे का लगाएंगे सवाल जो कि काफी महत्तपून और सारे 3 से 5 नमरों के बीच के हैं आज हमने 3 नमरों का 3-4 सवाल लगा लिया है बाकी 1-2 नमर का पूरा हमने खतम कर दिया है यानि कल के वीडियो में काफी important और जादे नमरों का सवाल हमें दे